भारत में corona के संक्रमण ने फिर से अपने पैर फैलाना जरूर शुरू कर दिया है, लेकिन अच्छी बात यह है कि हम corona vaccine को लेकर काफी सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। कई vaccine निर्माता कंपनियों का परीक्षण अंतिम चरण में है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो भारत में जनवरी अंत या फरवरी के शुरुआती सप्ताह में लोगों को vaccine मिल सकती है। इतना ही नहीं, इसका फायदा समाज के हर तबके के लोगों को होगा। इसके लिए भी सरकार योजना बना रही है। प्रधानमंत्री ने हाल ही में कहा था कि हम vaccine के भंडारण से लेकर वितरण तक की योजना पर काम कर रहे हैं। अगर फरवरी तक vaccine आ जाती है तो सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स का टीकाकरण किया जाएगा। इनमें डॉक्टर, नर्स और नगरपालिका कर्मचारी शामिल है। फरवरी तक vaccine आने की संभावना इसलिए प्रबल हो गई है क्योंकि अगर ब्रिटेन में vaccine के इस्तेमाल को मंजूरी मिल जाती है तो Bharat Serum Institute of India को भी जल्द ही ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका vaccine के लिए आपातकालीन उपयोग की मंजूरी देने की योजना बना रहा है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को आपातकालीन उपयोग के लिए आवेदन करने की आवश्यकता होगी। इसकी संभावना है कि कंपनी दिसंबर में इसके लिए आवेदन कर देगी। आपको बता दें कि केंद्र सरकार vaccine के खुराक की खरीद के लिए vaccine बनाने वाली कंपनियों के साथ एक अनुबंधन को अंतिम रूप दे रही है। एक आधिकारिक सूत्र ने कहा कि सरकार ने इन कंपनियों से थोक में बेहतर कीमत पर vaccine खरीदने की बात की है। दो शॉट वाले टीके के लिए MRP जो कि 500 से 600 रुपए के करीब हो सकती है, उससे आधी कीमत पर खरीदने की योजना सरकार बना रही है। इस मामले से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि अगर सब कुछ योजना के अनुसार हो जाता है तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि जनवरी फरवरी तक vaccine भारत में आ जाएगी। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही coronavirus vaccine से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले।